जब हम खुद से ज़्यादा औरों के उपर अपनी निरवर्ता बढ़ाते हैं, तो अपने आप कमजोर होते चले जाते हैं। जब हम अपने से सुखे इंसान को देखते हैं और यह सोचते हैं कि कास मैं भी इसकी तरह ही सुखे होता हैं, जब हम किसी भी हालात जो खासकर हमारे नियंत्रम में है ही नहीं पर गुसा और चिंदा करने लगते हैं, तो और भी अधिक कमजोर होने लगते हैं। जब हम हर जगह किसी भी तरह से जीतना ही चाहते हैं, फिर चाहे हम गलत ही क्यों ना हो, तो वास्तमे करूप से हम ज़्याद कमजोर होने लगते हैं। क्या कानद हैं? बुरी आदतें बहुती जल्दी हम पर हादी बजाते हैं। जाकि अच्छी आदतों का पालन करने में हमें लंबा समय लग जाता है। यह समझने के लिए आपको जानना होगा कि हमारा मन चीजों को दो तरीकों से बरगे कृत करता है। तकलीफ और आनन्द मन तकलीफ या कहें दुख से भागता है। और आनन्द यानी सुख के परती आसक्त रहता है। बुरी आदतें सुरू में आनन्द अवस्य देती हैं। जैसे सराप पीना आदी परंतु लंबे समय तक नहीं है। अब मन यह जानता भी है। परंतु यह हमेशा तदकाल सुख की और भागता है। अच्छी आदतों को मन तकलीफ से जोड़ देता है। जैसे कि सुबह की सेर। मन कहता है सुबह जल्दी उठना बहुत तकलीफ है। और कुछ न कुछ बहाना ढून लेता है। इस तकलीफ से बचने के लिए यह एक मात्र सूच है। अच्छी आदतों में सक्त नियम होते हैं पर मन चल्चल रहता है। लेकि जब दीरे दीरे अपने कर्म पर चलते रहेंगे और उस अच्छी आदत को अनंद से जोड़ कर देखेंगे। तो वो अच्छी आदत आपको सिख्र बढ़ जाएगी। बुरी आदते इसलिए हावी हो जाती है। क्योंकि मन उसे आनंद के साथ जोड़ कर देखता है। और अच्छी आदतों में लंबे समय लग जाते है। क्योंकि मन इसे कस्ट से जोड़ कर देखता है। नीचे गरने में कोई ताकत नहीं लगती है, उसी तरह बुरी आदत में मन को उत्रा समझाना नहीं पड़ता है, और अच्छी आदत बनाने के लिए महनत लगती है। कि वो जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं लेकिन जब साथेंपे साथ करते तो उन्हें गलत करने जैसी बात मैसूस नहीं होती है, इसलिए यह आप पर निवा करती है, कि आप अच्छे संगत में रहना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि गिरने में या लुड़कने में ताकत नहीं आदतों का गुलाब होता है वैक्ति का आदत ही उसे अच्छा या खराब बनाता है इसलिए अगर बुरी आदतें वक्त पर ना बदली जाए तो आदतें आपका वक्त बदल देती है पर जो वैक्ति अपनी बुरी आदतें बदल लेता है वो अबस्य अपने कल को भी बदल ले इसलिए मैं यह नहीं कहता है कि कोई चीज गलत है या बुरी है वह लोगों का नजर्या होता है उसकाम के पढ़ती जिसे लोग गलत समझते हैं ठीक उसी प्रकार आपको जो आदतें बुरी लगती है और वह आपके विकास को बाधित कर रही है आप उस आदत को छोड़ सकते ह आदते ही उसका अच्छा और बुरा बनाती है किसी वे वेक्ती की पहचान उसकी आदतों के कारण ही जानी जाती है वेक्ती किसी बात को छुपाने के लिए ना जाने कितने जूट बोलते है वेक्ती की जूट बोलने की आदत इंसान को सकट के गहरे में टाल देती है और आल बातों को आप अवस्य ध्यान में रखिए। सिर्किष्ट कहते हैं कि सुआर्थ ही बनिये पर आपका सब पुरानों में ये अच्छे लगते हैं। पहली प्रार्थ में इकता माता पिता हो दीजिए। बागी दुनिया चले। रिस्तेदारी में तीसरे वेक्ति से अपनी समस्या का सुझाओ लेना बंद कीजिए। आपके दुखी होने से किसी को घंटा फर्क नहीं पढ़ता हूं। हसते रही हैं। हर किसी को खुस नहीं रखा जा सकता। भगवान बनने का प्रयास मत कीजिए। बहनत कीजिए। ऐसा सब कुछ नहीं होता हूं। लेकिन बहुत कुछ होता है। आप जो भी लक्षे चुनते हैं। उसके परती त्रिट है। हर किसी के जीवन में अपने लक्षे होते हैं। इसे प्राप्त करते हैं। तो वो पुर्ण महसूस करते हैं। एक बार एक राजा सिकार पर निखले, उनके साथ उनका काफिला भी मौझूद था, सिकार को ढूंडते हुए राजा और उसका काफिला जंगल से बुजर रहा था, लेकिन उन्हें दूर दूर था कोई सिकार नजर नहीं आ रहा था, राजा अपने काफिले के साथ देले के अंदर प्रवेश कर रहा था जैसे ही वो कुछ और अंदर गया उन्हें एक छिपने की जगह दिखाई थी लेकिन वो जगह डाकों के छिपने की थी जब वो उस गुफा के पास पहुंचे तो एक दोता मोला पकड़ो पकड़ो एक राजा आ रहा है जिसके पास बहुत ही सा एक बड़ा सा पेड़ दिखाए थिया वो सभी उस पेड़ के पास चले गया है जब वो सभी पेड़ के पास पहुंचे तो वहां एक दोता बैड़ा था वो दोता बोला आओ राजा हमारे सादु मात्मा के कुटी में आपका स्वागत है आई ये पानी पीजियो और उसने सोचा कि एक ही जाती के दो प्रानियों का वेवार इतना अलग कैसे है राजा बेहदी असमंजस में पढ़ गया उसने तोती की बात सुनी और अंदर कुटिया में चला गया वहां बैठे सादु मात्मा को परनाम करके उन्होंने पूरी बात बताई उन्होंने पूछा रिसीवर इन दोनों तोतों के वेवार में आखर इतना अंतर कियो हैं सादु ने पूरी बात सुनी और राजा से कहा यह कुछ नहीं राजन बस संगतिक रासर है जो तोता डाखों के साथ रहता है उसकी भासा और वेवार भी डाखों जैसा हो गया है वहीं जो तोता यहां रहता है उसका वेवार आधर भी है अर्धार्थ जो जिस सुवाताब्रण में रहता है वो वैसा ही बन जाता है ऐसे में व्यक्ति को हमेशा ही अपनी संगती को सोच समझ कर चुनना चाहिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही बिलते हैं अगली वीडियो में अपना खैल जैस्त्रीकुष्ना